कैसी रहेगी कल NIFTY की एक्सपायरी, क्या प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्ट करेंगे या नया लाइफ टाइम हाई? चलिए इस वीडियो के अंदर सारी चीजें जानने की कोशिश करता हूं। नमस्कार, मैं CA amit Popat, NIFTY expiry analysis के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। And before I go with the video, आज मुहर्रम की छुट्टी है मार्केट में, तो जितने भी मेरे, अ, मुस्लिम भाई बहन मुहर्रम मना रहे हैं उनको बहुत बहुत, अ, बधाइयाँ मुहर्रम की। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं कि कल NIFTY की एक्सपायरी में हम NIFTY को किस तरह से trade करता हुआ देख सकते हैं। तीन इंपॉर्टेंट level जिसको हम हमेशा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं, जिसको हमें कभी भी नहीं भूलना चाहिए, और वो तीन level है। Number one, previous trading session का हाई। तो यहाँ पे दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि प्रीवियस trading सेशन का जो हाई बना है विच इज 24,661, तो 24,661 को हमने यहाँ पे हाई बना दिया। सेकंड प्रीवियस trading सेशन का क्लोज जो आज के दिन यहाँ पे आया है 24,613, पिछले क्लोज से सिर्फ 26 पॉइंट ऊपर जाके आज यहाँ पे क्लोज दिया है। एंड नंबर वन आज के trading सेशन का लो विच इज 23,587। तो दोस्तों अगर आप आज के पूरे दिन की रेंज देखो, it is only and only 74 points range. I am talking about range, difference between low to high, it's only 74 points guys. बहुत ज्यादा साइडवेज हो चुका है और कहीं ना कहीं एक इंडिकेशन मुझे तो दे रहा है कि अब BULL RUN खत्म होने में। अगर आप कल, अ, परसों का भी कैंडल देखेंगे, कल का तो ये कैंडल है फ्राइडे का, थर्सडे का, अ, सॉरी ट्यूसडे का एक कैंडल है, मंडे का भी अगर आप कैंडल देखो it was a doji candle. तो जितनी कन्विंसिंगली बुल्स पहले मार्केट ऊपर ले जाते थे, कहीं ना कहीं वो कन्विंसिंग पावर बुल्स का अब खत्म हो चुका है। मैं आपसे जानना चाहता हूँ आपको क्या लगता है, इज BULL RUN ओवर और is it just a pause? Comment box में मुझे लिख के बताइए दोस्तों। According to you BULL RUN is over और it's just a pause and budget में next week, because, uh, you know next week budget is gonna come, तो बजट में प्रॉफिट बुकिंग आएगा, फॉल आएगा या तो नई हाई बनाएगा, आपका क्या अंदाजा है? जस्ट मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइए। चलिए तो डेली चार्ट पे तीन level मार्क करने के बाद अब हम चले जाते हैं आवरली चार्ट के अंदर, और आवरली चार्ट के अंदर हम देखने की कोशिश करेंगे कि कौन-कौन से level पे हम यहाँ पे level प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आज के क्लोज 24,613 से अगर NIFTY ऊपर की तरफ चलता है, बट नेचुरली पहला टारगेट हमारा रहेगा 24,661, जहां पे आज का हाई बना हुआ है, उसके ऊपर जाएगा तो आप फिबोनाची से निकाल सकते हो। नीचे की तरफ पहला टारगेट हमारे लिए रहेगा आज का लो विच इज 24,587। अगर दोस्तों 24,587 ब्रेक करता है तो मेरे हिसाब से 24,546 के आसपास एक level हम प्लान कर सकते हैं। उसके ब्रेक होने के बाद 24,485 दोस्तों, और 485 के बाद 438 का एक level हमारे यहाँ पे बन रहा है। तो नीचे की तरफ इतने लेवल्स में प्लान करना चाहूंगा, इससे ज्यादा और level I don't think it will make sense because 187 points भी नीचे आया, स्टिल वी हैव प्लान सफिशिएंट। थोड़ा संभल के एक्सपायरी trade करेंगे और level का इंतजार करेंगे, level पे ही trade करेंगे तो डेफिनेटली अच्छी एक्सपायरी trade कर सकते हैं। व्यू मैं ये नहीं मानता हूँ कि अब इतना बुलिश है। पिछले दो दिनों से कहीं ना कहीं डोजी कैंडल्स बन रही है जो एक एक एग्जॉशन का इंडिकेशन कर रही है, कहीं ना कहीं ब्लू BULL RUN खत्म होने से भी ज्यादा प्रॉपर वर्ड होगा कि पोज हो रहा है। अगर नीचे की तरफ आएगा तो हम बेरिश trade जरूर ले सकते हैं। तो मिलता हूँ आपको अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, थैंक यू.